मद्यप्रदेश के जबलपूर में होने वाली संतोष ट्रोफी में हिस्सा लेने के लिए दादरानगर हविली से फुटबाल टीम रवाना फुटबाल एससेशन अफ दादरानगर हविली के नेतरुत्व में दाना से 20 खिलाडी रवाना हुए हैं जो वहाँ पर फुटबाल में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करेंगे दाना टीम का मैच मद्यप्रदेश जैसी कई अच्छी टीमों के साथ होगा संतोष ट्रोफी फुटबाल के लिए बड़ा कप माना जाता है और दानाहा की टीम दूसरी बार इस तरह के टूर्नामेंट में हिस्सा ले रही है गुरुबार को फुटबॉल एसोशेशन आफ दादरानगर हविली के अध्यक्ष उपेंद्र पटेल तथा सेक्रेटरी नैविल कुटिल ने खिलाडियों को शुपकामना देकर रवाना किया बच्चे लोग अभी गोवा जा रहे हैं संतर्ष ट्रॉपी के लिए तो दूसरा बार जा रहे हैं हम लोग जो हम लोग महराष्ट्रा गोवा राजस्तान से गेम खेलने वाला है तो इसमें से पूरा गाओं का लड़का है गाओं सब शिल्वासाद दुदनी मांदुनी सुंदनी काउचा दपड़ा सब लड़का हम लोग सिलेक्शन किया उसमें से अम लोग लड़का बीस लड़का जा रहे है इसके लिए तो अमना प्रैक्टिस एक मेना जो प्रसासन अमनों को ग्राउंड रिया प्रैक्टिस के लिए उसे देखके लिए बाद तो लगता है कि हम लोग टॉफ देंगा तीनों टीम को अच्छा लग रहा है संतोष ट्रोफी इंडिया का बहुत प्रीमिम टॉर्नमेंट में से एक आता है तो इसमें हम लोग पार्टिसिपेट क में पूरा मतलब जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो पूरा प्रॉपर है और अच्छा फेसिलिटी और ट्रेनिंग हमें मिला है तो हम होप करता है कि अच्छा हम रिजल्ट लेकर आएगे गगा